करीब दो तीन महीने पहले हम से संपर्ख किया और उन्हेंने बताया कि एक हमारा प्रयास है सी टॉक का जिसके माध्यम से ऐसे लोगों को आप लोगों के सामने लाए जो समाज में कुछ कर रहे हैं और उससे प्रेरित होके आप लोगों में भी जो असीम छमताए हैं जो बहुत कुछ करने की आप में चाहत है इक्षा सकती से उसको एक बल मिले कुछ समाज में बदलाओ आए इस तरह का प्रयास का हम लोगों का सिलसिला चल रहा है तब हमने बोला कि ठीक है आप नीरज्जा आप ऐसा काम कर रहे है बहुत अच्छा नीरज जी आपका काम है ठी लेकिन आकर मुझे बहुत खुसी मिली आप लोगों को सांती से बैठे देखकर सुनते हुए मैं ज्यादा समय न लेते हुए अपना कुछ एक्सपरियेंस को बताओंगा कोई मैं मोटिवेटर नहीं हूँ मैं कोई एक प्रोफेस्टनल स्पीकर नहीं हो कि आप लोगों को ए आज ही सुवह सुवह हमारे मोवाइल में कई वाटसेप आए कि अरे आपने ख़बर पढ़ी है बॉंबे टाइम्स दिल्ली टाइम्स कई जगों पर छपी हुई है हमने पुछा क्या ख़बर है भाई तो आपके बच्ची इस बार आयटी किया है तो हाव ही किया है तो ऐसी बात है कि रितिक रौसंजी उन बच्चों के लिए एक पार्टी दे रहे है तो अब रितिक रौसंजी पार्टी दे रहे है कल पर सो ख़बर आई थी कि भाई राहूल गांधी जी बढ़ाई दिया उसके पहले ख़बर आई रभी संकर जी हमारे घर आए तो ऐसे ख़बरे आते रहती है लेकिन ऐसे ख़बरे जो आती है बच्चे आयाई टी में जाते हैं अभी अनूप की कहानी मैं बताऊंगा अनूप इसी आयाई टी बॉंबे का पढ़ा हुआ है एक जवाना था जब अनूप के घर में खाने को कुछ नहीं था उसकी मा रो रही थी कि कहां से ब कुछ खाना लेके आता हूं कुछ चावल लेके आता हूं तब तक तुम बरतन में पानी गरम करो जब तक पानी बॉयल होगा गरम होगा तब तक मैं चावल ठोड़ा किसी से गाव में उधार मांग के ले आऊंगा फिर हम लोग चावल और सॉल्ट खा लेंगे बला ठीक है आज 20 साल से भी उपर हो गए उसके फादर जो चावल लाने गए गरीबी से घर छोड़ दिया अनूप के लिए बहुत संकट का टाइम था कैसे उपढ़ेगा कहां से जाएगा उसकी मा क्या करेगी रोने लगी पूरा खोजने लगी क्या होगी जिंदगी की अब मजदूरी करते थे फादर बजदूरी करते वाला भी नहीं कहीं से कुछ आने वाला भी नहीं क्या होगा आगे की जिंदगी क्या होगी लेकिन मा हिम्मत नहीं हारी बच्चे को पढ़ाई साथ किलो मीटर पैदा लनूप जाता था पढ़ते साथ किलो मीटर पैदा लाता था बिहार का सासाराम डिस्टिक, नकसल डिस्टिक, खैर ऐसे करते करते अनूप टेंथ पास किया, टेंथ पास करने के बाद पटना में घूमता है कई जगों पर कि मुझे आगे बढ़ना जीवन में इंजिनियरिंग की तैयारी करते है, कोई आसरा नहीं, हमारे बारे में जनकारी मिलती है कि भाई सुपर थटी एक और नाई जेसा ने जहां बच्चों को घर में रखकर अपने साथ खाना पीना सब दिया जाता और पढ़ाया जाता अनूप आता है और दो साल रात दिन एक करके मेहनत करता है लेकिन वो दिन भी याद है जब अनूप पहली दफा अमारे घर आया था अपनी मा के साथ तो उनकी मा के पैरों में चपल नहीं था अनूप के पैरों में चपल नहीं था उनने पूछा कि भाई आप कितने दिनों से पटना में घूम रहें क्या चाहते हैं तो बाबू हम लोग करीब पाँच दिनों से चार दिनों से घूम रहे हैं कोई पढ़ा दे देखिए आज सिक्षा बेवस्था किया भी रंजन जी ने भी ये बात बोली सिक्षा बेवस्था ये हमारी है कि आज देश में बड़े बड़े फाइफ स्टार होटलों जैसे स्कूल है जहां बच्चे पढ़ नहीं रहें वाटसेप खेल रहें मोवाईल मोवाईल खेल रहें और एक ऐसी जगह है जहां गाउं है दिहात है अनूप जैसा लड़का पढ़ना चाहता है पढ़ाई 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 के लिए घूम रहा है खेल अनूप हमारे पास आता है दो साल मेहनत करता है मुझे भी पता नहीं चलता है कि इतना अच्छा करेगा जब रिजल्ट आता है तो मैं भी देखकर हैरान हो गया उसका एडमिशन आईटी बॉम्बे में हो जाता है आईएटी बॉम्बे से क्वैलिफाई करने के बाद चार साल में भी यहां आईएटी के बॉम्बे में कई एतिहासी काम किया स्टुडेंट के लिए उनके भलाई के लिए पहली नौकरी उसकी लगती है बुर्ज खलीफा में दुबई और आज यहीं पर पवई में एक छोटी सी कंपनी की सुरुवात की है कुछ आईटी एंस के साथ और आज मा को अपने अच्छे फ्लैट में यहां पर रखे हुए है और आराम से रह रहा है ऐसी एक कहानी नहीं है चाहे धरमबीर के फादर ट्रक ड्राइवर का काम करते थे ट्रक ड्राइवरी करते थे पटना से कलकत्ता ट्रक चलाते थे कभी पटना से दिल्ली ट्रक लेके जाते थे यह जिंदगी थी धरमबीर की आज धरमबीर भी आईटी बॉम्बे से पढ़न सडकों पर घूम कर रेल्वे स्टेशन पर गूप कर आखवार मैकजीन बेचते थे पिता का साथ देने के लिए बच्ची भी घूम घूम कर बेचती थी साम को बच्ची एक दिन आखवार में पढ़ती है सुपर 30 के बारे पर पटना जाती है मेहनत करती है और आज वही बच्ची आईटी रूर्की से पास आउट होके मैक्रोसॉफ्ट में नौकरी कर रही है ऐसी बहुत सारी कहानिया अभी तक हमने 480 बच्चीयों को ऐसे बच्चों को जिनके पिता जी रिक्सा चला रहे हैं जिनके पिता जी आटो ड्राइबर है मजदूरी कर रहे हैं प्यून का काम कर रहे हैं वैसे बच्चों को वैसे परिवार के बच्चों को अपने घर मेंने लाया रखा मा खाना बनाई वाइफ और भाई ने पूरी ताकत लगा इसको कि अच्छा कैसे किया जाए हम लोग पढ़ाय लिखा है और उतने में से आपको जानकर खुसी होए कि 480 बच्चे में 422 बच्चे IIT कहीं ने कहीं सेट हो गए नौकरी कर रहे हैं और बाकी बच्चे भी नाइटी बगर बगर ती लंबी कहानी है संचेप में ये मैं बताना हूँ कि जीवन एक संगहर से दोस्तों आप जहां भी हैं वहां अच्छा कर सकते हैं कभी आप ये निरास नहों कि मैं की स्कूल में प्रिंस्पल हूँ स्टमेटिसियन है और हमारा पेपर पबलिस हुआ था अब आईटी को देखकर एक बात याद है अभी अजय भाई हमारे साथ है अच्छा काम कर रहे हैं जय भाई भी अजय भाई अभी आएंगे हमारे बात दो मिनट उभी अपनी बातों को रखेंगे इन्होंने देखा कि सूपर 30 का एक प्रयास है तो सूपर 30 का जब एक प्रयास चल रहा है तो मैं भी कुछ करूं तब इन्होंने मेडिकल के लिए बच्चों को तयार करना स्टार्ट किया उसका नाम रखा जिन्दगी और आज हर साल कुछ न कुछ बच्चे सरकारी Medical College में इनके सहीयोक से जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात इन्होंने कही कि चलिए आज C Talk में मैं भी चल रहा हूँ आपके साथ हमके चलिए और हम भी कुछ बोलेंगे दो-चार मिनेट हमको बहुत खुश हूँ कि देखिए सोसल इंपक्ट क्या है कोई आदमी कैसे समाज में बदलाव लाता है इसको जनकारी मिलेगी यह एक छोटे बोटा अपना काम करते थे जुकेशन का लेकिन इनको लगा कि नहीं मेडिकल के लिए बच्चों को पढ़ाया जाए तो आप लोगों में से भी कई लोग बदलाव ला सकते तो ही हम अपने बड़े भाई जैसे अजय भाई को बता रहते हैं हमारे के स्टुडेंट है अनिरुद अनिरुद सिन्हा भी क्या करते हैं ऑनलाइन के जरिये सोसल जस्टिस के बहाने कई जगों पर वच्चों को पढ़ाते हैं जहां तहां मान सम्मान भी मिलता है तो ऐसे कई लोग जूड रहे हैं हमसे कोई ज़रूरी नहीं कि IIT के लिए पलस टू के लिए कोई पढ़ा रहा है कोई बैंकिंग के लिए पढ़ा रहा है अच्छा अच्छा काम हो रहा है तो ही अभी बड़े भाई को बता रहे थे गेट में घुसते हुए कि मैं आज से समझ लिजिए मोटा मोटी आप पकड़ लिजिए कि 24 साल पीछे समय घूम गया जब मैं IIT के गेट से घूसा तब 24 साल पले नाई लगभग 1994 को ही गर्मी के महीना में भारत सरकार का एक अंग है National Board for Higher Mathematics तो वो प्रोग्राम इसी IIT में करवाती है MTTS Mathematics Talent and Training Search प्रोग्राम उस प्रोग्राम में बिहार से उस साल सिर्फ मेरा सेलेक्शन हुआ था और वो प्रोग्राम था जो कि डेड़ महीना चला और उसमें बड़े-बड़े Mathematician या तो IIT के Bombay के रहें या बाहर के लोग आके पढ़ाए और ट्रेंड किया उन लोग ने और उसी का परिणाम है कि उसके बाद Mathematics में इंट्रेस्ट और मेरा बढ़ता गया उस IIT के इस सामने होस्टल में में रहता तो सब अभी दिखाया पूरानी याद आगे और मैं सोचा भी नहीं था कि जब उसी IIT में डेड़ में न मैं पढ़ा उसी IIT में डेड़ में ट्रें कि आप कभी भी सपनों को छोटा मत देखिए अभी हमारे भाई अजय भाई हमारे साथ थे जस्ट बात्चीत के लाजे में मैं बोराओ कोई भासन टाइप करने बात बात्चीत में बोला उड़े ने पूछा कि आप कभी सोचे थे कि आप पर एक फिल्म बनेगी हमके भाई यह तो नहीं सोचेते लगी यह जरूर सोचेते कि समाज में चेंज लाना है समाज में हस्त छेप करना है चाहे कितने भी परतिकूल परिस्थितिया हो कितने भी दिक्कतों का सामना करना हो धारा के बिरुद बहना है और पत्थर का सीना एक दिन तोड़ के दिखाना है समाज को कि अगर चाहत है तो आप कुछ कर सकते हैं इतना तो मैं जरूर सोचा था कुछ नहीं था एक सरकारी स्कूल में पढ़ता था जैसा कि रंजन ने बताया नहीं खिरकी थे दरवाजे ठीक से थे टीचर आते थे कभी नहीं आते थे कोई भरोसा नहीं था लें गौर्मेंट इस सिटी में ही कंटनिव किया ग्रिजुएशन पूरा नहीं किया था उसी समय मैथमेटिक्स में इतना च्छा इंट्रेस्ट डेवलप किया और याद रखना मेरे दोस्तों अगर आपका कहीं इंट्रेस्ट डेवलप होता है तो कहीं न कहीं सहयता आपको मिलेगी आप कहीं भग अमेरिका में इंग्लैंड में पब्लिकेशन के लिए भेजा और मुझे उस दिन का उस दिन की बातों का मैं बता ही नहीं सकता हूँ कितना खुस था खुसियों का ठीकाना नहीं था जब हमारे पास लेटर आया कि आपका पेपर मैथमेटिकल गजट जैसे जनरल में पब्लिस ह हो रहा है सोचिए कि कितना खुसी होगी कि मैंने पीएशटी किये हुए लोग वहां भेजते हैं प्रोफेसर भेजते हैं जैस्टुडेंट हमने भेजा उसमें भी पत्ना के छोटे से साहर के छोटे से कॉलेज से और वह पब्लिस हुआ केंबरिज इनवर्सीटी से ऑफर आ हुए लेकिन स्कॉलर्सीब मिलेगी पूरा क्या होगा सब चीज लगवक धीरे-धीरे तै हो रहा था लेकिन हमारे पास गरीवी इसक तर्टी डेड़ कपरे के मकान में रहने वाला परिवार चाचा-चाची सब रेलवेय लाइन के किराने रहने वाला परिवार जिसके दोस्तों बहुत लोगोंने बोला कि मदद मिलेगी, सरकार मदद करेगी, आखवारों में खवर आई, बॉम्बे के खवरों में खवर आई, कहीं से एक रूपया नहीं दिया, भेज से ही भीक मिलता है हमने सुना था, अब लोग चंदा देने के लिए आ जाते हैं, यहो सुपर 30 प्रोग्राम के लिए एक रुपया किसी से चंदा नहीं लिया है दोस्तों हम लोग हमारी टीम पढ़ाती है साम को ट्यूसन उससे जो पैसा आता है 300 बच्चों को घर में रख कर खाना खिला के पढ़ा लिखा के हम लोग आगे पढ़ाते हैं फिर हम लोग पीछे आते हैं तो अब हुआ भाई अब नहीं जा सकता है तरह तरह के पॉल्टीसियन से मुलाकात होई मिनिस्टर से मुलाकात होई कोई मदद नहीं के बैपारियों से मुलाकात होई यहां के अखवार सामना में जनसत्ता में, सारे अखवारों में, हिंदू में खबर आई, कहीं कोई मदद नहीं दिए, पिता जी का सडेंड डेथ हो जाता है, चिंता थी, हम लोग बार बार समझाते थे, पिता जी आप चिंतित नहों, उनका सडेंड डेथ हो जाता है, केमरी जाने का सपना तूट जाता ह सोच यह क्या था हमारे पास कुछ नहीं था एक मामूली ग्रिजुएशन का सर्टीफिकेट कुछ नहीं था लाइफ में ना मास्टर डिग्री पूरा किया था पीएशडी का तो बात छोड़ यह सारे सपने टूटे वे लेकिन एक चीज था कि सपना देखना जो अभी अमारे बोलने का टाइटिल कि नहीं सपने देखो सपना देखते रहो उसके लिए प्रयास करो जब तक आप सोच लिजे क्या रहे मैं तो स्कूल में टीचर हो गया मैं सोच लेता है जा मैं ग्रेजुएट हूँ मैंने पास कुछ नहीं पिता जी के जगह पर सरकारी नौकरी में रह पढ़ना है आगे पढ़ना है mathematics के अभियान को आगे पढ़ाना है पढ़ते पढ़ते करते करते यहीं IK Rana Sahib IIT में थे उस्सा बढ़ाते थे Land9 का जवाना था कभी कभी बूत पर जाके फोन करते थे यहीं आपके KD जोसी सहाव ते उस्सा बढ़ाते थे वो प्रोग्राम मे IIT में आया था, सबसे परचे हो गया, सबसे गुरुसिस्ति का समद्ध हो गया, तो समद्ध भी अच्छा बनाईए, ये भी एक है, जिंदगी के सफलता का दो ही मंत्र है, अच्छा समद्ध बनाईए, अच्छा बिवहार रखिए, अदूसरा कड़ी मेहनत करिए, अगर ये दो चीज करते हैं, तो जीवन में आप आगे बढ़ते हैं, तो अच्छे समद्ध से, सब लोगों ने उस साहित किया, करते-करते कुछ नहीं मिला, तो सलम के बच्चें उसको पढ़ाना स्टार्ट किया, पढ़ाते, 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 अजे मैथमेटिक्स टीचर फेमस हो गया, लोग बोलाने लगे कोटा में, दिल्ली में, और पैसा देता हूँ, बड़ा कोचिंग जवाइन करो, पार्टनर सी देता हूँ, फिर एक टर्निंग पॉइंट लगा, नहीं, आगे पढ़ना है जीवन में, एक पलस टू के लेवल का पढ़ाने वाला टीचर है, उसको आगे बढ़ना है, क्या करना है भाई, ऐसे बच्छों को पढ़ाओ, जिसके पास साधन स्वी विधायन नहीं है, मेरिट है, सो पर थटी की सुरुवात की, सो पर थटी की सुरुआत की, सो पर थटी पे सफलता मि पूरा पटना का कोचिंग संचालक समीती एक हो गया, सब माफियाओं से हमला कराया, गोलियां चली, हब पर छुड़े चले, चाकू चले, बहुत सारी बाते हुए, कई हमारा नॉन्टीजिंग स्टाफ घायल रहा, बहुत लंबी कहानी, पी-म-सी-एच में भरती रहा, बहुत सारा लगा, लेकिन फिर बिहार सरकार अभी भी चार सिकूरिटी गाड़ दी हुए, उतना साल से, पंदरा साल से भी उपर हो गया, हमला होते रहे, लेकिन अब हमला उमला नहीं होता, आप कोई नकली सूपर थटी खोल के, कहीं से चंदा उठा लिया, कोई को, तो तरह तरह के अस्वी धायाएंगे, इन तमाम परतिकूल परिस्थितियों में, हम अपना काम करते रहे, कि नहीं काम करना है, बच्चों को आगे बढ़ाना है, उनके लक्ष को बढ़ाना है, और आपको जानके खुसी होगी, रूजन यही बता रहा हूं, कि चार बातों को जीवन में ध्यान में रखी, हम अपने अनभाव के अधार पर बता रहे, पहला आप में प्रवल प्यास होनी चाहिए, आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं, कुछ बदलाओ लाना चाहते हैं, भले ही आप छोटा काम करते हो, भले ही आप काम को कभी छोटा ना कहें, भले ही आप छोटे पत परों, छोटा पत ना समझे, आप में इक्षा सकती होनी कि नहीं मुझे आगे बढ़ना है, मुझे देश का इतिहास बदलना है मुझे लोगों की मदद करना है मुझे नीस्वार्थ भाव से आगे बढ़ना ये भाव होना चाहिए परवल प्यास करना है मुझे अच्छा जर्नलिस्ट बनना है मुझे सी टॉक को इतनी उचाई पर ले जाना है कि अमेरिका में इसका कॉंफरेंस हो आस्ट्रिलिया में कॉंफरेंस हो करना है सी टॉक को आगे ले जाना है परवल प्यास तूसरी बात है पजिटीव ठिंकिंगों होगा जरूर घटना है घटेगी जब बड़े बड़े लोगों की कहानिया मैं पढ़ता हूँ कैसे गरीवी से निकल के आगे मकाम हासिल किया आनंद कुमार एक प्लस टू का मास्टर होकर उस पर बायोपिक बन रही है सी टॉक भी एक दिन जरूर बड़ा बनेगा बच्चा-बच्चा मोवाइल पर देखता हुआ नजरागा मम्मी पापा डाटेंग ए क्या कर रहे हो मोवाइल देख रहे हो नहीं पापा सीट ओक ओ देखो देखो मोवाइल देखो ये दिन आएगा पोजेटिव ठिंकिंग होनी चाहिए और तिसरी या ठक प्रयास ठकना नहीं है प्रोगाम करते रहना है आज भीड पूरी हॉल भर जाए कम भरे ज्यादा भरे लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि बाहर भी प्रोजेक्टर का परदा लगा हुआ रहेगा अलोग देखते रहेंगे मुझे भी टी करते दो प्रयास करते रहना है और चौथी सबसे बड़ी बात है बेरे दोस्तों असीम धैर्च ग्रेट पेसेंस पेसेंस रखना है बहुत बार हम प्रोजेक्ट चलाते बहुत काम करते फिल हो जाता है जब हम बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट किया था तो दो बच्चा को पढ़ाना स्टार्ट किया भाई को बोला भाई दो बच्चा है ऐसा है तुम लाओ हम उसको पढ़ाते हैं मैथमेटिक्स का करतब दिखाते कि एक ही सवाल को कितना तरीका से पनाया जा सकता है mathematics हो कितने interesting दर्ख से पढ़ा जाता है आया दो बच्चा दो दिन में भाग गया मेरा confidence हो गया भाई हम भाई को बोले देखो परदो भाग गया तो बोला कि अच्छा रुकिए हम दो चार बच्चा का और जोगार करते हैं दो चार बच्चा और लाया फिर दो चार दिन में उभी भाग गया बड़ा डिप्रेशन फ्रस्टेशन बेजती तो अलग कि क्या मैंने पेपर लिखा भाई को बोला कि देख भाई वा उभी भाग गया बोला कि ताब लड़का फसाना पॉस्बूल नहीं है अब आपका स्वामी विवेका नंद करते थे धैर्ज बनाये रखो बना के देखते धैर एक जोर और लगाते है फिर बोला देखी आखरी है दो बच्चा को लाई मेरा दोस्त इसके चलते आ गया है इजादा दिन नहीं टिकेगा लेगर टिका तो दो से चार पास से करते करते देखिए सुपर थट्टी का ये रूप है तो धैर्ज बनाये रखिए कितनी कठिन से कठिन परिस्तितियों धैर्ज बनाये रखिएगा सफलता आपकी चरण जरूर चुमेंगी और अगर ये बातों को लेके चलिएगा तो सच में सी टॉक की सार्थकता कब होगी जब हमने आपको कु बहुत बहुत धनुवाद